कि चलिए सब स्टार्ट करें देखा जाए तो एक बहुत ही आसान चप्टर रही है कि ब्रांच अकाउट ठीक है ना अब यहां पर दो शब्द होते हैं एक होता है ब्रांच अगर मैं ब्रांच की बात करूं तो ब्रांच होता क्या है यह सब आपको पता है इसको ज़्यादा डेफिनेशन में हमें टाइम तो खराब करना नहीं है कि सर ब्रांच क्या है आपने कोई भी एक अपना ओफिस खोला ठीक है उस ओफिस का जब आपको एक्सपेंशन करना है जब आपको एक्सपेंशन करना है तो उसके लिए आप एक न्यू लोकेशन पर एक नई दुकान खोल लोगे तो एक आपकी old वाली तो दुकान होगी होगी old जो आपकी दुकान होगी वो तो है ही है आपने अपने business को बढ़ाने के लिए क्या किया एक आपने नई और दुकान खोल ली new shop खोल लिया अपने ठीक है तो जो old वाली दुकान है और new वाली दुकान है की हमारी क्या है ब्रांच छी ही और जो पुरानी वाली दुकान है जहां से हम अपने बिजनस की और इसन यानि जहां से बिजनस टार्ट करते हैं उसको हम पता है किज भूलते हैं एट ऑफिस ठीक है ना उसको क्या बोलते हैं हैड ऑफिस का मतलब होता है जहां पे सारे फैसले लिए जाते हैं जहां से सब कुछ चलता है सिंपल सी बात करें हम एक एक दुकान है जैसे की मैं बात करूं बी-टी-डबलू आप सभी ने इसका नाम सुना होगा बिट्टू टिक्की वाला इसने अपना स्टार्ड जो किया था वो यहीं रानी बाग से किया था है ना रानी बाग से उसने अपना दुकान स्टार्ड किया था आज की टाइम पे सिर्फ रानी बाग में नहीं है, मैंने जो observe किया है, जो real life में देखा है, नेता जी सुभास palace में भी है, मैंने इसको रोहिनी में भी देखा है, जो मैंने दू जगाए देखा है, बाकी तो कहते ही कि और भी मेरी branches है, लेकिन मैंने visualize कि यह दो जगाए है, तो यह जो रानी बाग है यहां पर सबसे पुराना काम तो यहीं से स्टार्ट किया इन्हों ने तो यह हो गया हमारा head office और जो यह दोनों हो गए इसके क्या हो गए branches हमें जो accounting सीखनी है वो head office की नहीं हमें accounting सीखनी है किसकी branch का अगर branch word को हम देखें तो अगर शब्द आता है सर्फ branch तो ब्रांच के भी type होते हैं कि सारखर वर्ड है सुर्फ branch तो सर ब्रांच के भी type है किसे कितने type अब ब्रांच के branch दो तरीके के हो सकते हैं एक तो हमारे इंडिया में हो सकता है branch और एक कहा हो सकता है इंडिया से बाहर यानि आउटसाईड इंडिया ना एक इंडिया से बाहर भी हो सकता है अगर इंडिया से जो बाहर है उसको हम एक special नाम दे देते हैं that is foreign branch foreign में हमारा business है बोलते हैं ना कि मेरा business अब इंडिया के बाहर कहीं भी हो सकता है दुबई हो सकता है USA हो सकता है तो मेरा foreign में भी foreign यानि out of India है तो वो होता है हमारा foreign branch और जो इंडिया के अंदर होता है ना इसको बोलते हैं inland branch तो अपनी किताब में जो आप देखोगे ना branch chapter तो branch सर्फ word नहीं लिखा है अगर आपके syllabus में branch chapter होता है ना तो आपको दोनों branch पढ़ना पढ़ता foreign भी और Indian भी लेकिन आप देखोगे तो आपको branch नहीं लिखा है क्या लिखा हुआ आपके syllabus में जो डियू का है वो लिखा हुआ inland branch लिखा हुआ है आप देखोगे तो तो foreign branch कौन सा है जो इंडिया के बाहर हमारे business चल रहे है वो foreign branch है और जो इंडिया के अंदर branch अभी पढ़ने की कोई अवशकता नहीं है आपको सिर्फ कौन सा branch पढ़ना है सर इंडिया ब्रांच पढ़ना है तो हम इंडिया ब्रांच जितने भी होते हैं उसकी accounting कैसे होता है वो देखेंगे पहले तो clarity होना चाहिए कि हम पढ़ने के हावाले हैं ठीक है ना तो कौन सा branch पढ़ेंगे हम inland, inland का मतलब इंडिया में जो branch है उसको पढ़ेंगे सर अब कुछ branch के activity की मैं बात करता हूँ branch दो तरीके से हो सकते हैं देखें example number one जैसे मान लेते हैं मैंने BTW का example लिया for example आपका BTW जो इसकी दुकान है ना main जो है head office that is जहां से इसने origin किया था उसे रानी बाग मैं एक example ले रहा हूँ कि जहां start होता है ना हमेशा head office वहीं रखते हैं लोग बाग जादा से जादा कई बार वो location चेंज भी कर सकते हैं लेकिन मैं इस case में मान रहा हूँ कि कहां पे है रानी बाग अब सिर्फ यह रानी बाग में नहीं है इसके साथ साथ जो बी टी डबलू है वो other जगह भी पहुँच चुका है सर सर other कहां पे other की मैं बात करूँ तो for example वो हम नेता जी सुभास पैलेस मान लेते हैं एन एस पी ठीक है ना कौन से ब्रांच पे आगे हम नेता जी सुभास इस पे अब आप यहां पे ब्रांच का सबसे में जो थिंग होता है ना वो होता है quality of product आप यहां पे अगर बिट्टू टिक्की वाले का अगर मान लेते हैं यहां पे आप टिक्की खाते हो तो यहां के टिक्की खाने में और यहां के टिक्की खाने में taste का फरक होगा क्या बताएए नहीं होगा टेस्ट का फरक कई बार चेक करना जा के हम बिलकुल भी फरक नहीं होगा क्योंकि जो यहां पे है क्योंकि यहां पे जो समान यूज हो रहा है न वो समान पता है कौन भेशता है जो इसको हमने क्या नाम दिया बिट्टू टिक की रानी वाग में जो स्टार्टिंग में था इस उसके ब्राँच में यह क्या है इसका एक तरीके से ब्राँच है यह हां पे भी BTW है यह क्या है हमारा प्राँच तो जितने भी होंगे जो भी ये यूज़ करता होगा same material वहाँ भीजा जाएगा आप किसी भी हल्दी राम के देखोगे बहुत सारे branch है आप चाहे किसी चीज़ का showroom देख लो उसके भी बहुत सारे branch है तो हर जगह आपको same और in fact आपको उस showroom का या उस दुकान का color structure ये सब भी same रखते हैं ये सब किसलिए रखते हैं कि लोगों के mind में एक brand image बन जाए भाई वो दूर से पता चल जाए कि ये वो तो यहाँ पे अब यहाँ पे दो बाते हो सकती है number one number one ये हो सकता है कि जो head office बोले कि भाई तुम में सारे चीज़े तो हम दे रहे हैं तुम अपनी accounting खुद करो accounting अपनी खुद करो हमें मतलब नहीं है अपनी accounting क्या करो आप self करो हमें नहीं पता हमें मतलब ही नहीं है भाई self करो बस last में जो भी profit होगा न जो भी profit होगा न, last में, वो profit हमें बता देना, और जब हम अपनी accounting करेंगे खुद, और हम अपनी accounting खुद करेंगे, और जो last में हमारा profit होगा न अकाउंटिंग करेंगे तो last में हमारा क्या निकल जाएगा सर profit निकलेगा और जो profit निकलेगा सपोज करो मेरा profit निकला एक लाख रुपए है और भाई तुमने accounting कर ली NSP वाले से पूछा कि NSP वाले भाई तुमने accounting कर ली manager उसने बोला कर लिए मैंने profit कितना है बोला मेरा profit आया है मान लेते हैं 40,000 तो last में जब income tax भरना होगा न तो 40,000 और एक लाख में पूरा किस पर टेक्स भर दूँगा एक लाख 40,000 पर टेक्स में government को दे दूँगा एक तो यह तरीका हो गया यानि accounting किस ने किया दोनों ने अपने अलग-अलग इसे बोला जाता है independent branch इसे कौन सा branch बोला जाएगा यानि भाई अब वो अपना काम खुदी कर रहा है ठीक है न इसे क्या बोला जाएगा independent branch तो independent branch भी हमारे syllabus का हिस्सा नहीं है ठीक है अब एक होता है कि दूसरा condition क्या हो सकता है सर दूसरे condition को ध्यान में देना second condition कि भाई तुम्हें सारा समान हम दे रहे हैं सब कुछ हम दे रहे हैं तुम्हें कुछ नहीं करना बस दिन बर सेल करना है जो भी सेल आया मेरे पास साम को हिसाब जाके देतेगा यानि दिन बर बैटे दुकान पर उसने जो भी काम हुआ भाई पैसे पहुचा दिया सारी accounting यानि ये अपनी self वाली accounting तो करेगा ही करेगा और साथ के साथ अपनी self तो करेगा ही करेगा और साथ के साथ एक अपनी branch का भी accounting रखेगा और ये दोनों काम कौन कर रहा है head office ही कर रहा है दोनों काम अब जब दोनों काम head office कर रहा है तो किसका अपना भी कर रहा है और किसका कर रहा है branch का अब branch को हर चीज हर point के लिए सारा permission लेना पड़ेगा किस से तो ये पूरी की पूरी तरीके से क्या होगि एक तरीगे से depend हो गया तो इस ब्रांच को क्या बोलेंगे dependent ब्रांच तो हमारे स्लीवस में dependent ब्रांच जो inland branch है, वो दो पार्ट में बट गया, किस-किस में, एक होगा हमारा कौन सा, dependent branch, और एक होगा कौन सा, independent branch तो आपके स्लेवस में क्या पढ़ाओगे सर हमें इसलेवस में हम आपको पढ़ाने वाले हैं इंडिपेंडेंडेंट ब्राँच भी आपके स्लेवस में नहीं है तो पहले clarity हो कई बार होता है कि सर्फ branch पढ़ रहे हैं बहुत सारे बच्चे यूटूब अगरे पर देखते हूं self पढ़ते हैं और वो branch chapter ढूंड लेते हैं हमारे नहीं है हमारे पेपर का तो सरफ एक हिस्सा है डेट अब dependent branch की खास बात देखते हैं अब dependent उब अगताया गएा कि आपको इसमें दो मेथट्स करने होंगे चैप्टर को सीखने के लिए कितने मेथट्स सीखने होंगे आपको सर दो मेथट्स सीखने होंगे सर कौन कौन से दो मेथट्स सीखने होंगे सर दो मेथट्स सीखने होंगे एक होता है हमारा डेटर सिस्टम और एक होता है हमारा stock debtor system अधय न एक है debtor system और एक stock debtor system लेकिन सर अभी तक एक बात नहीं समझ में आये कि हम इस चाप्टर में सीखेंगे क्या हमें सरे और सरे प्रांच का हमें examiner को एक ही चीज निकाल के बताने कि ब्रांच ने profit कितना कमाया है हमारा goal रहेगा ब्रांच का प्रॉफिट निकलना यानि इन शॉर्ट बोलू तो भईया ब्रांच का हमें बनाना पड़ेगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के पी एंडल कैसे बनेगा इस पी एंडल को बनाने के दो तरीके हैं या तो आपको डेटर सिस्टम से पूछ लेगा वो या फि सिंपल बिना प्रोविजिंट फो डे пользовisches से करो डोनु केस के अंदर आपका तो मैथट के अंदर डेénom ही आला है तो दोनों में चाहिए करो अब इस के अंदर भी दो पार्ट हो जाएगा अपका further classification सर इसके अंदर हमसे पूछ सकता है कि cost price पे इसको कैसे किया जाए और एक पूछ सकता है invoice price पे एक पूछा जा सकता है किस पे सर एक cost price एक invoice price invoice price को आज के बाद short firm में हम IP बोलेंगे ठीक है न? IP short firm बोलेंगे same as a tease देखा जाए तो जो चीजें यहाँ applicable है as a tease same आपका यहाँ पे भी पूछा जा सकता है ठीक है? तो पहले सबसे पहले देख लीजिए क्या पढ़ना है branch में? branch में हमें पढ़ना है कौन सा branch? dependent branch और dependent branch के अंदर दो methods हैं questions को करने के एक है data system और एक है stock data system और दोनों में ही एक ही roll रहेगा balance sheet नहीं बनाना हमें सिर्फ और सिर्फ बनाना है उसका profit and loss के साल के duration में कितना profit कमाया या loss हुआ? बस यह निकाल के examiner को बताना है इसको करने के लिए हमें बहुत सारे चीज चोटे चोटे account चोटे चोटे calculation वही सीखना है हमें इस पूरे के पूरे चेप्टर के अंदर तो एक चेप्टर हमारा branch है जिसमें से आपके exam में 100% question पूछा जाएगा और वो जो question पूछा जाएगा ना एक ही question आएगा और सीधा question वो आएगा आपका 18 नंबर का जो semester 3 और मैं बात कर रहा हूँ जो new education policy का है एनीपी वाले बच्चों का 18 नंबर का एक question आएगा इसमें से और आपके paper में ये question number आपको 4 देखने को मिलेगा question paper के अंदर question number 4 और unit भी कौन सा है हमारा 4 है सर् इसके option में क्या आएगा इस chapter के option में departmental chapter पूछा जाता है जो कि अगला chapter है हमारा departmental ठीक है तो चलिए सर् हम पहले क्या start करेंगे हम पहले करेंगे debtor system और debtor में भी पहले सीखेंगे cost फिर सीखेंगे invoice वाला फिर हम start करेंगे stock debtor system फिर cost वाला और फिर invoice वाला जब ये सारा हम कर लेंगे तो इसके बाद हमारा ये chapter खतम हो जाएगा इसमें एक concept markup prize भी होता है डेली उनिवर्सिटी कहता है हमें markup prize वाला बच्चों से नहीं पूछना क्यूंकि आपके पास 3-4 महिने होते हैं तो बहुत detail में नहीं पूछा ज सीखेंगे बताओ इतने सारे लिखवा हैं इसमें से कौन सा सीख रहे हैं हम डेटर सिस्टम तो पहला हम स्टार्ट करते हैं डेटर सिस्टम सर डेटर सिस्टम बनाने के लिए हम कैसे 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 क्या क्या जुरत होगी final account में तो आपने बताया trading बनाओ profit and loss बनाओ direct expense होंगे indirect expense होंगे और NPO में ऐसे receipt होता है payment होता है तो इसमें भी कुछ चीज़ें होंगी बिलकुल होंगी इसको सीखने के लिए आपको कितने accounts बनाने पड़ेंगे number one एक आपको बनाना पड़ेगा branch account एक बनाना पड़ेगा सर branch account और that is branch account in short वैसे बोलते नहीं है in short मैं बोलू तो यह पी एंडल है यानि जहां पे हम अपने खर्चे और income का detail और कुछ assets का भी detail रख लेते हैं इसको help करने के लिए एक account बनाना पड़ेगा debtors क् क्योंकि debtor system है तो हमें बनाना पड़ेगा एक debtor account इसके साथ-साथ debtor account के साथ एक और new account हम इसमें सीखेंगे that is petty cash expense account आपने 11 वी class में थोड़ा बहुत नाम सुना है petty cash expense account mainly हम इस topic के अंदर तीन account बनाना सीखेंगे यह दोनों account बन भी सकते हैं और नहीं भी यह helping account है इसके main account कौन सा है हमारा that is branch account तो पहले हमें एक बार format देख लेते हैं कि सर branch account कैसे बनेगा उसके बाद एक question देख लेंगा बहुत simple सा chapter है यह चलिए format कैसे रहता है account तो आपको पता ही है दुनिया का कोई भी account है बनाने का format तो एक ही रहता है टी शेप account फॉल्लो करते हैं हमें साथ चलिए सर यह पहले हम format कर लेते हैं सेम चलिए यह हमारा ब्रांच अकाउंट इसर ब्रांच अकाउंट यानि पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर एंड अमाउंट और यह साइड क्या होगा debit और यह साइड होगा credit जितने भी नए बच्चे हैं online में उन सभी नए student को पिछे से कोई लेना देना नहीं है सर equipment वाले unit में question नहीं किया equipment वाले unit equipment वाला कौन सा unit है प्लांट equipment उसमें एक रहता है ना आपका बागी का जो मैंने कल की class organize करना है उसका चलिए यह तीन आकाउंट का बोला था अभी दू अकाउंट बनाएंगे दूख अब फिलाल हम दूख बनाएंगे तीसरा अकाउंट बहुत रियर यूज़ होता है तो जब यूज़ों सब देखेंगे है अभी फिलाल दूख कि यह बना लिए हमने डियर अकाउंट इदर अकाउंट सिर्ड पर्टिकुलर अमांट कौन सा ब्रांच सीक रहे हैं डिपेंदेंडैंट या इन्डिपेंडेंडेंट को इस बार को जब हम इसमें और लिखेंगे तो मैं और डिपेंडेंडेंट में अक व्याओंट है कि लेघा, एक पार बता सकते हो किया? अकाउंटिंग कौन करेगा बताओ. head office करेगा कि ब्रांच तो करी नहीं सकता. मान लेते हैं, हेड ओफिस है, और इसके साथ साथ एक मान लो ये ब्रांच है, ठीक है? और ब्रांच का मेनिजर है, दोनों मेनिजर ski- अब ब्रांच का मेनेजर हमेशा इसको सारी डिटेल भीज दिया करेगा ठीक है और पैसे भीजेगा कौन भीजेगा पैसे प्रांच वाला जितने पैसे दिन भर में होगा उस पैसे को क्या करेगा इसको भीज देगा तो एक प्रोसेस होता है कि देखो जैसे कि मैंने आपसे फ दोनों में फरक है, फरक क्या है, एक अपने direct खुद कमा के दे रहा है, और एक कमाया किसी और ने उसके थुरू आ रहा है तो जब कभी भी पैसा ऐसा होता है ना, कि एक बच्चे ने पहले मम्मी पापा से लिया, फिर मेरे पास आया, तो इसको हम receive नहीं बोलते हैं, इसको बोलते हैं remittance, इसको बोलते हैं remittance हम अभी सीखेंगे, आगे देखेंगे remittance थोड़ा-थोड़ा word डालता जा रहा हूँ, तो उसे क्या बोलेंगे remittance, और अगर आप job कर रहे हैं और आपने मुझे पैसे दी दिया, तो इसको क्या बोलेंगे receive कर लिए remittance, ठीक है, तो दोनों में फरक है तो चलिए, अब simple सी बात है, head office accounting कर रहा है तो सबसे पहले, इस branch account को as a p handle सोचना है आपने, और सबसे पहले क्या करेगा जितने भी assets के opening balance है, यहाँ लिख लेंगे यानि मैं लिख रहा हूँ, to balance bd, bd का मतलब क्या होता है, opening, लिखना नहीं चाहिए मैं इसको चलो, यह थोड़ा complicated हो भी सकता है आपके लिए, तो मैं यहाँ से इसको हटा के और simple सा word लिख देता हूँ, that is यहाँ पर opening balance sir, opening balance और closing balance हमेशा assets और liability का होता है कभी भी किसी खर्चे का ना तो opening balance होता है और ना ही closing balance, इस बात का आपको ध्यान रखना है हमेशा अगर मैं बोलू, मेरे salary का क्या है opening balance, कुछ नहीं होता क्योंकि it is a expense, हमेशा assets या liability का होता है तो सबसे पहले opening balance में क्या लिखोगे sir, opening balance के अंदर सारे के सारे हम assets लिख लेगे, जितने हैं, mainly कौन से assets होगे sir, सबसे पहले एक होगा debtor, mainly कौन से assets होगे sir, एक होगा हमारे पास debtor अंदर की site लिख लेंगे, ठीक है, उसके बाद हो सकता है furniture, इसके बाद एक cash balance हो सकता है, एक हो सकता है petty cash, और कोई भी other assets हो सकता है, उसको यहीं लिखेंगे, मैं पूरा नहीं लिखना चाहता है, सारे assets, आपका bank हो हो गया, cash हो गया, machinery हो गया, building equipment कुछ भी हो, सब यहां लिख लेंगे, और सर यह किसका account कर रहे हैं, head office कर रहा है, branch कर रहा है, यानि जो जो branch के पास पढ़ा है, उसके सारे detail लिख लेंगे, समझ मैं है, अगर head office मेरे पास एक building है, तो उसको लिखेंगे क्या, नहीं, जो branch के पास है, वो detail करेंगे, head office मेरे पास एक building है, वो तो अपनी accounting में करेंगा, चलिए, अब इसके बाद, कुछ खर्चे ऐसे होते हैं, जो कि हम branch को liberty दे देते हैं, कि भाया, तुम खर्च कर लेना, और कुछ खर्चे ऐसे होते हैं, जो कि branch को बोलते हैं, भाय, तिरको खर्च नहीं करना, मैं ही payment करूँआ, जैसे employee की salary, अब मैं अगर इसको बोलू, चल, तेरी salary कितने 20,000 आज दिन भर sale कर लिए और अपनी salary काटके मुझे दे दियो, एक यह होगा भाई, तेरी salary वो तो मैं दूँगा ना, जितनी sale है, वो मुझे दे तूँ, तो एक हो सकता है, जो खर्चा है, वो head offices को दे, और एक ऐसा हो सकता है, कि branch खुदी उस खर्चे को महां से cut कर ले, example समझना, जैस अब इसको एक disposal plate की जुरत पड़ी, आज दिन भर का sale इसका 10,000 रुपए है, दिन भर का sale कितना है, 10,000 है, 10,000 के sale में इसको एक disposal plate की जुरत पड़ी, that is cost 100 रुपए का, एक disposal plate है, क्योंकि दुकान दारी में तो भाई, steel वाले plate वगएरा, तो system खतम ही हो गया, सब किस पर दे है कि मैं head office जाओंगा, इतने तो customer बहुत सारे return हो जाएंगे, इस branch के NSP के side में ही एक दुकान है, that is, वो disposal plate भीशता है, इसने फटा-फट phone किया head office को, भाई, अब plate खतम हो गई, भीजवा दो, उसने बोला, भाई, मैं तो time लगेगा यहां पर, उसने बोला, एक काम करो, त फिर पूरे 10,000 भेजेगा, 900 भेजेगा, तो यह जो 100 रुपे, यह भी खर्चा है, यह कौन सा खर्चा है, किसने किया यह, branch ने खुद किये है, समझना बात को, अब salary की बारी आई, बोला भाई, अब मेरी salary भी दे दो, तो head office ने क्या करा, तू मेरे पास आजा, मैं तिर को salary दे देता हूँ, आजा, अब यह भी खर्चा branch के लिए है, और वो भी खर्चा branch के लिए था, फरक कि यह है, कि salary जब देना हुआ, तो मैंने इसको बुला लिए, और फिर मैंने इसको salary दिया है, तो यह payment किसने किया है, head office ने किया, तो अब खर्चे दो हो जाता है, एक head office कर रहा है, तो यहाँ पे सारे खर्चे वो होंगे, जो की expense paid by head office, खुद करेगा वो नहीं होगा, कौन सा आएगा यहाँ पे, जो खर्चा head office paid करेगा, question में clearly बोलाओगा salary head office ने दिया, तो यहाँ लिख देगे, question ने कहा होगा कि rent जो है branch ने खुद दिये हैं, तो हम खर्चे, अब खर्चे कुछ भी हो सकते हैं, मैं example के लिए मान लेता हूं, salary, petty expense, मैं मान लेता हूं, rent, तीन ही खर्चे ले लेता हूं, बाकि तो सारे खर्चे आपको questions के उपर depend करेगा, बस आपको overview दे रहा हूं में, और इस total को यहाँ लिख देगा, आप बाहर भी directly लिख सकते हैं, असा नहीं कि अंदर ही लिखना है, directly आप बाहर भी लिख सकते हो, तो देखो हमारे जितने assets से और सारे खर्चे आगे, मैंने कहा branch account एक पी इंडल होता है, तो पी इंडल का income किदर जाता है हमेशा, buy side में, अब इसके पास income जो buy side में आएगा, वो income लिखेगा, अगर ये 9900 sale यहां लिख रहा है, और अगर वो 100 रुपे इधर भी लिख देता, तो दो बार हो जाते हैं खर्चे, तो उसके पास कितना दिखता, 9800 दिखता, समझ रहे हो बात को, तो इसलिए कहा गया, कि आगर branch ने payment कर दिया, तो आप तो 9900 लोगे, तो 100 यहां मत दिखान सिर्फ यह reason है, जिसके वज़े से बोला गया, कि branch के खर्चे को इधर मत दिखाना नहीं, तो वो क्या हो जाएगा, doubling हो जाएगा उस situation, ठीक है, अब यहां पे देखा जाए सर, 9900, अब जो यहां पे पैसे मुझे देगा ना, थोड़ा सो और example को elaborate करते हैं, सर जो branch है ना, branch जो हमें payment करेगा कैसे करेगा, branch की दिन भर की कमाई पता है कैसे होगा, एक तो cash में बेचेगा, और कई बार branch उधार भी बेचता है, एक credit में बेचेगा, और ऐसा भी हो सकता है कि branch ने कुछ scrap बेच दिया, कुछ भी बेच दिया, ठीक है, दो जगे से पैसे, अब cash वाला पै से मिल जा, तो उधार किस बात का हुआ हो, तो बात में मिलेगा, तो हमारे पास पैसे आने के दो sources होंगे, mainly, दो sources कोन से, एक होगा मेरा cash sales, और एक होगा collection from debtor, debtor से जो पैसा मिलेगा, क्योंकि आज तो उधार बेच दे, लेकिन कल तो देगा, अब आज मेरे पास मानता हू कि मेरे पास सरिफ cash sales आ रहा है, लेकिन कल से क्या होगा, cash sales भी आएगा, और credit collection from debtor, अब ये पैसा receive कौन करेगा, सबसे पहले ये manager receive करेगा, तो customer से इसने receive करा, उसके बाद इखटा करके उसने मुझे भेज दिया है, तो इसको अब receive नहीं बोलेंगे, इसको बोलेंगे, remittance इसको क्या बोलेंगे, remittance, तो buy side में आ जाएगा, remittance, double T-A-N-C-E, remittance, sir, remittance के अंदर, दो चीजे के पैसे आ सकते हैं, एक तो आ सकता है किसका, cash sales, और एक कौन सा आ सकता है, collection, from debtor, ये remittance, ये क्या होगा, एक तरीके सा है, जो हम P&L में sale बोलते हैं, वो sale कही पाट, अब जितने भी हमारे पास assets हैं, इस assets का opening के बाद हमें closing लिखना है, ठीक है न, तो buy side में, closing balance, closing balance, sir, closing balance में क्या-क्या लिखेंगे, closing balance की अगर बात करें, तो क्या लिखोगे, sir, अब जितने assets हैं, यानि हमें debtor का closing balance निकलेगा, sir, debtor का closing balance question दे देगा, नहीं देगा, तो हम निकाल लेगे, किस से debtor account से, ठीक है, इसके बाद sir, furniture का हो सकता है, furniture का closing balance कितना निकलेगा, जो शुरू में था ठीक है, बाकी depreciation लगा के निकल जाएगा, इसके बाद क्या होगा, cash का closing balance कितना cash बच गया, इसके बाद क्या होगा, petty cash का अगर दे रखा है, तो ठीक नहीं दे रखा, कोई बात नहीं, petty cash पे हमें अलग से थोड़ा सा time देना पड़ेगा, जब आगे अलग जाएगा, अब यहां तक सबको clear है, अब हमारे कई बार क्या होता है, कि हमने branch को समान भीजा, और वो समान defective हो गया, ठीक है, branch को हमने समान, सबसे पहले तो हम branch को क्या करेंगा, जैसे कि मालने टुक्की वाले का example लिया, तो मैं आलू भेजूँगा, और भी तेल भेजूँगा, दही भेजूँगा, और जो भी चीजी use होता है, सब भेजूँगा, तो कौन भेज रहा है इसको, head office भेजेगा, किसको भेजेगा, branch को भेजेगा, तो भाई ये तो एक तरीके से पी एंडल की बात करें, तो वो purchase होगी है branch के लिए तो, branch के point of view से क्या होगा, customer से पैसा आया, sale, और जो head office ने भेजा purchase, तो जो हम भेजेंगे, क्योंकि ये head office कर रहा है, तो यहाँ पर word लिखेंगे, हम goods sent, अब goods sent क्यों बोल रहा है, क्योंकि बनाई ये रहा है, भेजेगा किसको, और accounting किसकी कर रहा है branch की, तो मैं branch में account में लिखूंगा, जैसे की purchase लिखते थे, जातर बच्चों को कई बार मैंने देखा है, sir, good sent क्यों लिख रहे हो, good sent का मतलब क्योंकि ये dependent branch है, अगर यही independent branch होता, तो यहाँ पे वो word लिखता, purchase, क्योंकि वो खुद ही खरीद लेता, समझ रहे हो, वो खुद ही खरीद लेता, इसके बाद, चलिए, आगे देखते हैं, sir, अब जब हमारे पास ये purchase खर्चा है, तो कई बार ऐसा होता है, जब हम समान उसको भेजते हैं, तो वो समान return आ जाता है, तो ब्रांच ने किसको return कर दिया, मुझे return कर दिया, तो यहाँ पे अगर कोई भी point return हुआ है, तो इधर आ जाएगा, buy, goods, return, sir, return दो तरीकी के हो सकते, एक ग्रहाग भी return कर सकता है, मैंने समान बीचा, ब्रांच ने समान बीचा, और उसने return कर दिया, तो वो हो गया sales return, और एक head office ने समान बीचा, और ब्रांच ने return कर दिया, तो कौन सा return हो गया, ब्रांच रिटन हो गया, तो यहाँ पे sales return नहीं आएगा, जो ब्रांच रिटन करेगा, इस बात को आपको ध्यान रहे, तो यहाँ पे ब्रांच रिटन आ गया, और क्या हो सकता है, सर, कई बार stock ह हमारा यहाँ खराब हो सकता है, जैसे, ब्रांच रिटन के जगह हम goods return ही लिखेंगे, जो customer return करेगा, वो डेटर में जाएगा, customer का return यहाँ नहीं आएगा, customer का return एक case में आएगा, हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे, तब ही लिखेंगा, अभी पहले simple simple format कर लेते हैं, एक हमारे खराब भी हो जाते हैं, जिसको बोला जाता है spoilage, या फिर preferage, कई बार goods हमारे चोरी भी हो जाते हैं, तो any kind हमारा goods जब नुकसान होगा, चाहे आपका normal हो या abnormal हो, तो यहाँ पे दो तरीके से हमारे goods destroyed हो सकते हैं, पाए goods, दो तरीके से goods का loss हो सकता है, ठीक है, नमब loss हो सकता है, अभी cost वाले में इसका roll रही है, जब IP वाले करेंगे तो इसका roll हैगा, एक हो सकता है abnormal, अभी सिर्फ मैं लिख रहा हूँ, बाकी बाद में हम इसको पूरा detail में चर्चा करेंगे, कि है क्या है, सेम सारे assets का opening balance इधर, अब बताओ, अगर liability का opening balance हुआ तो इधर ल debtor, कितना आसान है, सारे assets लिख दो debit में, goods sent को लिख दो, और सारे खर्चे लिख दो, लेकिन खर्चे कौन से वाले लिखने है, जो head office ने किये है, buy side में remittance लिख दो, जो debtor से पैसा आया है, और जो sales से पैसा आया है, कोई goods return ने तो इधर लिखो, सारे assets का closing balance निकलो, और इ net profit, समझे, यह क्या आगया हमारा net profit, यहां तक कोई दिक्कत, यहां तक clear है, अब हम आगे चलते हैं sir, debtor account में, किस में चलेंगे हम, पहले यह वाला account clear है, अब debtor account, sir, debtor account बनाने का क्या objective है, कब-कब debtor, अभी पता चल जाएगा, आपको debtor account कब बनाना है, debtor हमारा एक तरीक debts है, तो इसका balance, pd होगा, यानि opening balance, और balance y side में आजाएगा, cd, ठीक है, यह होगया debtor, अब debtor बढ़ने का सिर्फ एक reason है, जितना उधार माल बेचोगे, वो बढ़ेगा, तो two side में, बढ़ने का अगर reason लिखू मैं, तो two side में क्या हैगा, credit sales, एक और reason है, जब हमारा bill dishonor हो जाता है, तो br क्या होता है हमारा, मैं उसको बाद में incorporate करूँगा, जब br dishonor का आएगा, जैसे हम br क्या होता है, अगर debtor से हमने कोई guarantee ले लिया, तो वो क्या बन जाता है, br बन जाता है, लेकिन अगर वो dishonor हो जाता है, तो वापस से debtor बन जाता है, उसको हम बाद में देख लेगे, अब घटने के बहुत सारे reason, अगर हमने पैसे ले लिये उससे, तो भी घट जाएगा, अगर customer ने return कर दिया, तो भी debtor घट जाएगा, अगर हमने कोई discount दे दिया, सर, तो भी debtor घट जाएगा, अगर हमारा bad debts हो गया, तो भी हमारा debtor, अगर हमने BR दे दिया, तो भी हमारा debtor घट जाएगा, इतने सारे reason हैं घटने के, एक word है, जो कि अक्सर student गलत कर देता है, क्या सर, provision for doubtful debts, हमने जितने भी questions किये हैं अभी तक 11th में, 12th में, हर बार provision for doubtful debts को हम debtor से minus कर देते हैं, लेकिन actual ऐसा होता नहीं है, real life में, वो liability होता है, तो provision for doubtful debts से कभी debtor minus हो ही नहीं सकता, माल लेते हैं, मेरा आज मैंने उधार माल दे रखा है, एक लाग का, provision का मतलब क्या है, अगर मैंने एक लाग रुपे का उधार माल दिया है, मुझे अंदाज होता है कि चलो बच्चों को आराम से समझ में आ जाएगा, इसलिए कर देते हैं, जैसे जैसे आगे बढ़ोगे तो actual समझ में आगा, यह debtor से तो यह actual में minus होता ही नहीं है, इसको तो separate जगहा पर रखा जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर फिलहाल वो जाता है हमारा short term provision में, provision क part होता है, जब हम second semester में आओगे न corporate account में, तो वहाँ पर clarity मिलती है हमें, तो provision for doubtful debts अगर question में दे रखा हो, तो क्या हम debtor account के by side में लिखेंगे, जब आप नहीं लिखेंगे, तो इसके लिए मैं note भी डाल देता हूं sir, note क्या note, provision for doubtful debt, debt not record, दोनों साइट balance नहीं मैंच होगा, दोनों साइट same ही रहेगा, अभी मैं question करूँगा, तब पता चलिए, provision for doubtful debts not record in debtor account, ठीक, इस बात का आपको ध्यान लगना है, जो मैंने note लिखा, यह format समझ में आया है, एक बार format को go through करें, क्या है sir, यह format, अगर मैं format की बात करूँ, तो very simple, format में क्या है sir, एक branch account है, branch account also like a P&L, P&L बोलना मत इसे, सारे assets लिख लेंगे, जितने भी दे रखा हूँ, यहाँ पर good sent आ जाएगा, good sent का मतलब जो head office में भेजा है, यहाँ सारे खर्चे आएंगे, लेकिन वही खर्चे आएंगे, जो की head office देने के लिए promise कर रहा है, और इस side में आ जाएगा, जो पैसा मिलेगा, पैसा मिलेगा sir, जो भी पैसा मिलेगा, remittance से, remittance से दो जिखे से पैसा आ सकता है, cash sales और collection from debtor, अगर कहीं और सभी पैसा आ रहा है, suppose करो branch ने क्या कर रहा है, एक अपना furniture भीज़ दिया और पैसा आ गया, तो वो भी यहाँ पर आ जाएगा, अगर कोई goods return हो जाएगा, तो यहाँ आ और अगर branch return करेगा, तो इसमें हैगा, एक काम यह भी हो सकता है, मान लोग कही बार पता है क्या होता है, जैसे आपको देखोगे, आज जी होका, आज जी होका तो showroom नहीं है, यह online है, reliance trend के नाम से, showroom क्या होता है, इसका, मिल जाएगा आपको, यह Tata trend मिल जाएगा, बहु यह facility मिलता है, मतलब मैंने समान इस दुकान से खरीदा, और यही showroom मेरे दुकान के पास भी है, मेरे घर के पास भी है, यह office के पास है, तो मैं वहाँ पे भी जाके उसको return कर सकता हूँ, यह facility दिया जाता है, तो कई बार customer को मान लेते हैं, कि मैंने एक गुलाब जावन का ड अफिस NSP में था, NSP में उत्रा, बोला चल यार घर लेके चलता हो, expiry date रहता रानी बाग में, अब रानी बाग में गया, और उसने रानी बाग को बोला, भी या मैंने तुम्हारे इस ब्रांज से खरीदा, देखो expiry date है, अब उसने change कर दिया, या उसने वापसी ले लिया, तो अब customer देखो, दो return कर सकता है, या तो customer direct return किसको कर सकता है, या किसको कर सकता है, अगर customer ने direct return head office को किया, तो यहाँ पे आएगा, sales return, क्योंकि एक तरीके से, इसके पास से return, इसके पास आता और ये वापस किसे देता, मुझे ही देता ना, तो एक बार एक direct आगया तो, ब अगर direct return to HO, अगर head office को direct return किया गया, तो तो यहाँ पे आएगा, otherwise नहीं आएगा, या आगए एक question दे रखा है, उसमें कर लेंगे, बाकि यहाँ पे sales return आजाएगा, opening balance debtor का closing better, यहाँ पे balance total आएगा, इधर आएगा तो क्या आजाएगा हमारा profit, और इधर आएगा तो क्या abnormal loss abnormal loss अभी नहीं, अगली class का agenda रहेगा, ठीक है,